दोस्तों Mi A3 users के लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है क्योंकि Mi A3 में आ चुका है August का update. ये है मेरे पास Mi A3 device और अभी हम चलते हैं हमारे सिस्टम में, यानी सेटिंग्स में। सेटिंग में जाने के बाद हम सिस्टम में जाएंगे और एडवांस में जाकर सिस्टम update चेक करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सिस्टम update जो है वो अवेलेबल हो चुका है। यहाँ पर जो update दिया है वो है August का security update और बहुत छोटा सा update है, 35.55 MB का ये जो update है दिया गया है। और मुझे लगता है इसमें आपको किसी भी तरह की इम्प्रूवमेंट देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि बहुत ही छोटा सा update दे दिया गया यहाँ पर। और ये जो update है सिर्फ एक सिक्योरिटी update ही है, बाकी तो कुछ इसमें मुझे नहीं लगता इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलती है। अगर आपने ये update कर लिया है तो यार मुझे आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि update में क्या नया आपको देखने को मिला। बैटरी ड्रेन का जो प्रॉब्लम पहले हो रही थी तो वो इसमें सॉल्व हुई या नहीं। मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि इसमें कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। 35 MB में कुछ भी ज़्यादा चेंज आपको देखने को नहीं मिलने वाला। इतना ही हुआ है कि इस बार हमें ये जो update है जल्दी मिल चुका है। यहाँ पर सिस्टम update जो है मैंने इंस्टॉलिंग के लिए लगा दिया है, हो जाएगा थोड़ी देर में इंस्टॉल और फिर उसके बाद चेक करके मैं फिर से एक वीडियो बनाऊंगा कि इसमें हमें क्या चेंजेस नए देखने को मिले हैं। अगर आपने update कर लिया है तो मुझे आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। पिछले update में काफ़ी सारे यूजर्स ने मुझे बताया कि यार बैटरी ड्रेन की जो प्रॉब्लम है सॉल्व नहीं हुई है, रैंडम रिबूट की जो प्रॉब्लम है वो भी कई सारे डिवाइसेस में देखने को मिली थी। मेरे डिवाइस में रैंडम रिबूट की जो प्रॉब्लम है वो तो नहीं आई है जुलाई update के बाद। अब देखते हैं कि इस update में क्या इम्प्रूवमेंट है और क्या चेंज देखने को मिलता है। बैटरी अगर ड्रेन बैटरी ड्रेन का प्रॉब्लम फिक्स हो गया तो काफ़ी अच्छी बात होगी। तो update तो अभी हो रहा है, update होने के बाद इसे इंस्टॉल करने के बाद फ़ोन को चेक करके मैं इसके ऊपर एक वीडियो ज़रूर से आपके लिए लेकर आऊँगा। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं अगली बार नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।